कानून का पालन। उठाओ उठाओ इनको।
तो आप जो दिल्ली पुलिस पहलवानों की कंप्लेन के बावजूद एफआईआर तक दर्ज नहीं करती, जो दिल्ली पुलिस सुप्रीम कोर्ट के सख्त निर्देश होने पर एफआईआर दर्ज करती है तो बीजेपी सांसद बृजभूषण को गिरफ़्तार नहीं करती। वो दिल्ली पुलिस पहलवानों के समर्थन में उतरी लड़कियों को घसीटती है, अभद्रता करती है और हिरासत में लेती है। जी हाँ, आपको बता दें कि एक वीडियो निकलकर सामने आया है, सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और शाह की पुलिस की भयंकर फजीहत करवा रहा है। क्या है वीडियो आपको दिखाएँगे। देखिए, इसी वीडियो को शेयर करते हुए साहिल लिखते हैं कि दिल्ली जंतर-मंतर पर धरने पर बैठे पहलवानों के समर्थन में दिल्ली यूनिवर्सिटी के छात्रों ने किया प्रोटेस्ट। दिल्ली पुलिस ने प्रोटेस्ट करने वाले कई छात्रों को खदेड़ा, हिरासत में लिया। खदेड़ा है, घसीटा है, हिरासत में ली है, अभद्रता की है, क्या कुछ नहीं हुआ है। पहले आप इस वीडियो को देखिए, इसके बाद इस वीडियो पर पहलवानों ने कैसी तीखी प्रतिक्रिया दी है हम आपको बताते हैं।
चलो चलो आगे, कानून का पालन करो, कानून का पालन। उठाओ उठाओ इनको।
तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि दिल्ली यूनिवर्सिटी की छात्राएँ पहलवानों के समर्थन में मार्च निकालने के लिए निकली हैं, लेकिन शाह की पुलिस है कि उन्हें एक कदम भी आगे नहीं बढ़ने देती। कैसे घसीटती है, कैसे अभद्रता हो रही है, कैसे चीखम चिल्ली मची हुई है, आपको वीडियो में साफ दिखाई दे रहा होगा। ये लोग घसीटते हैं, घसीट कर ले जाते हैं और इन लड़कियों को डिटेन किया जाता है। काश की ऐसी तत्परता बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह को गिरफ्तार करने में दिखाई होती तो आज ये धरना ही ना हो रहा होता। लेकिन फिलहाल दिल्ली पुलिस है और शाह की पुलिस है तो क्या कुछ हो सकता है, नए भारत में क्या कुछ हो सकता है, इन तस्वीरों से आप अंदाजा लगा सकते हैं। जब से ये तस्वीरें निकलकर सामने आई है तब से बवाल मचा हुआ है। इस बवाल पर लगातार रिएक्शन निकलकर सामने आ रहे हैं। उसी बीच साक्षी मलिक ने भी इस पर रिएक्शन दिया है, तीखी प्रतिक्रिया दी है। उनका क्या कहना है सुनिएगा। वो तस्वीर को शेयर करती हैं और लिखती हैं कि दिल्ली यूनिवर्सिटी की छात्राओं ने आंदोलित महिला पहलवानों के समर्थन में एक मार्च निकाला था। महिला पहलवानों का उत्पीड़क खुला खुला घूम रहा है, लेकिन पुलिस उसको पकड़ने की बजाय उन लोगों को पकड़ रही है जो महिला पहलवानों के समर्थन में आ रहे हैं। आंदोलन महिला पहलवान इसकी निंदा करते हैं। अरेस्ट बृजभूषण नाव. तो साक्षी मलिक का कहना है कि बृजभूषण तो खुल्लम खुल्ला घूम रहा है, उसको ये लोग गिरफ्तार नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन हाँ, दिल्ली यूनिवर्सिटी की लड़कियों ने अगर समर्थन में मार्च निकाल दिया तो कितनी हालत खराब हो गई है। ये वो लड़कियां हैं जो कि पहलवानों के समर्थन में एक मार्च भर निकालना चाहती थी, लेकिन आप देखिए कि कितनी कथित बौखलाहट है जो कि निकलकर साफ आ रही है। पहलवानों का धरना है, सुप्रीम कोर्ट का सपोर्ट मिला है, आप जानते हैं लगातार नेता भी पहुंच रहे हैं। इसी बीच किसान किसान नेता राकेश टिकैत भी पहुंचे। हमने आपको ग्राउंड जीरो रिपोर्ट में दिखाया कि किस तरीके से क्या माहौल बना हुआ है जंतर-मंतर पर। लगातार सपोर्ट किया जा रहा है। मोदी सरकार से भले ही कुछ ना बोला जाए, लेकिन मोदी सरकार के खिलाफ किस तरीके से मोर्चा खोल दिया गया है वो दिल्ली की सड़कों पर साफ दिखाई दे रहा है। इसी बीच आप देखिए कि दिल्ली पुलिस ने क्या कारनामा कर दिखाया है। लड़कियों को घसीटा है और घसीट घसीट कर हिरासत में लिया है। लड़कियों का कहना है, जिन दिल्ली यूनिवर्सिटी की लड़कियों को हिरासत में लिया गया है, उनका कहना है कि अभद्रता भी हुई है, इसी के साथ दिल्ली पुलिस ने उनके साथ मारपीट भी की है। क्या कहना है उनका, देखिए खबर दैनिक भास्कर की, इसमें लिखा है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी की छात्राओं को पुलिस ने घसीटा, पहलवानों के हक में मार्च निकाल रही थी, पहलवानों ने भी सिक्योरिटी लौटाई। तो खबर में लिखा है कि पहलवानों के समर्थन में मार्च निकाल रही दिल्ली यूनिवर्सिटी की छात्राओं को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। वहीं छात्राओं ने पुलिस पर अभद्रता और मारपीट करने का आरोप लगाया। उनका कहना है कि सिर्फ घसीटे नहीं, अभद्रता नहीं की है, बल्कि मारपीट भी की गई है। हम सिर्फ एक मार्च निकालना चाहते थे, वो भी शांतिपूर्ण तरीके से, वो निकालने नहीं दिया गया। आगे लिखा है कि रविवार को बजरंग पुनिया के छात्रों से समर्थन मांगा था, पहलवानों ने छात्राओं से दिल्ली पुलिस की अभद्रता की निंदा की है। तो बजरंग पुनिया ने छात्रों से समर्थन मांगा था और दिल्ली यूनिवर्सिटी की छात्राओं ने समर्थन दिया है, लेकिन समर्थन देने चली इन लड़कियों को आप देख सकते हैं कि किस तरीके से घसीटा जा रहा है, किस तरीके से अभद्रता की जा रही है और किस तरीके से हिरासत में लिया जा रहा है। छात्राओं का तो यहाँ तक कहना है कि उनके साथ मारपीट तक की गई है। आगे देखिए खबर में लिखा है कि उधर भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण के खिलाफ पहलवानों का दिल्ली के जंतर-मंतर पर धरना जारी है। उन्होंने दिल्ली पुलिस की सिक्योरिटी को लौटा दिया है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर उन्हें सुरक्षा दी गई है, जिसमें 12-12 घंटे की शिफ्ट में एक-एक सिपाही उनके साथ रखा गया था। खिलाड़ियों ने कहा कि अगर वे जंतर-मंतर पर सुरक्षित नहीं है तो कहीं भी सुरक्षित नहीं है। वे यहाँ शांतिपूर्ण धरना कर रही हैं। यहाँ रोजाना उनके समर्थन में लोग आ रहे हैं और जा रहे हैं, मगर उन्हें इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो जो पहलवान बैठे हुए हैं धरने पर, उन्हें तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन दिल्ली पुलिस ने किस तरीके से कथित तौर पर दिक्कत पैदा कर दी है वो तो आप देख ही सकते हैं। साधारण मार्च निकाला जा रहा था, लेकिन दिल्ली पुलिस तो इतनी तत्पर दिखाई दी, इतनी तत्पर दिखाई दी है।
आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरीके से तत्परता के साथ तुरंत इन लोगों को पकड़ा गया है, घसीटा भी गया है और क्या कुछ किया गया है, वीडियो में साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। साक्षी मलिक ने तो यहाँ तक कह दिया है कि बृजभूषण शरण सिंह को गिरफ्तार करना चाहिए था, उसको तो गिरफ्तार कर नहीं पाए, लेकिन आप देख सकते हैं कि लड़कियों के साथ किस तरीके की अभद्रता की जा रही है। आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं कि किस तरीके से दिल्ली पुलिस ऐसा लगता है कि मानो टूट पड़ी है, लड़कियों को घसीटा तक जा रहा है। तस्वीरों में साफ दिखाई दे रहा है लड़कियां गिरी जा रही हैं, लेकिन उनको घसीट घसीट कर किस तरीके से बसों में ठूसा जा रहा है, बसों में ठूस ठूस कर वहां से लेकर जा रहे हैं। और ये दिल्ली का हाल हो चुका है, उस प्रदर्शन का हाल हो चुका है जिसको शांतिपूर्ण तरीके से किया जा रहा था, लेकिन फिर भी ये शाह की पुलिस को नागवार गुजरा और लड़कियों के साथ भयंकर तौर पर अभद्रता की गई है। फिलहाल जब से ये तस्वीरें निकलकर सामने आई हैं, ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुए हैं, तब से पब्लिक ने लगातार ये सवाल किया है कि गिरफ्तार किसको करना चाहिए था और ये लोग गिरफ्तार किसको कर रहे हैं। देखिएगा, कमल तिवारी हैं, तस्वीरों को शेयर करते हैं और लिखते हैं कि आज दिल्ली यूनिवर्सिटी में सीस आप और अन्य छात्र संगठनों ने आंदोलित पहलवानों के समर्थन में एक मार्च निकाला था, जिसमें शामिल सभी छात्रों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी बृजभूषण की होनी चाहिए थी या छात्रों की? तो आप इस सवाल का जवाब दीजिए, किसकी गिरफ्तारी होनी चाहिए और किसकी गिरफ्तारी नहीं होनी चाहिए। फिलहाल यहाँ पर गौर करने वाली ये बात है कि बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह पर पॉक्सो एक्ट लगाया गया है। एक नाबालिग के साथ यौन शोषण करने का आरोप है बीजेपी सांसद पर। इसके बावजूद, पॉक्सो एक्ट लगने के बावजूद बृजभूषण शरण सिंह अभी तक गिरफ्तार नहीं हुआ है, जबकि दिल्ली यूनिवर्सिटी की छात्राओं को किस तरीके से डिटेन किया जा रहा है आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं। क्या कुछ हो रहा है साफ दिखाई दे रहा है। नारा तो दिया जाता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का, लेकिन वो कितना चरितार्थ होता हुआ नजर आ रहा है वो तस्वीरों से आप अंदाजा लगा सकते हैं। फिलहाल इन तस्वीरों पर आपका क्या कहना है, शाह पुलिस की इस करतूत पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे online news india. फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।